अस्सलाम वालेकुम welcome back to the new video. तो आज मैं अगेन आ गई हूँ आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार वीडियो के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए ईद स्पेशल PESHAWARI KARAHI। तो चलिए देखते हैं कैसे बनती है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, स्टेप टू स्टेप फॉलो करेंगे तो आपकी कढ़ाई परफेक्ट बनकर रेडी होगी। यहाँ मैंने सबसे पहले एक कप ऑयल ले लिया है और इसको हम कढ़ाई में डाल लेंगे और अपनी जो है वो फ्लेम को मीडियम कर देंगे। और अब हम ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें one teaspoon ginger garlic paste add करेंगे भर कर और इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे जब तक कि इसकी खुशबू ना निकल आए। ये देखें इस तरह। और यहाँ देखिए इसके अच्छे से खुशबू निकलना स्टार्ट हो गई है। अब हम इसमें अपनी चिकन ऐड करेंगे। चिकन एक किलो है और यहाँ मैंने मिक्स चिकन ले लिया है, यानी कि लेग भी ली है और पीसेस भी लिए हैं। और अब हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे जब तक कि इसका कलर ना चेंज हो जाए। यहाँ देखिए इस तरह बहुत ही अच्छी तरीके से हमें चिकन को फ्राई कर लेना है मीडियम फ्लेम पर ही। ये देखिए इस तरीके से ही हमें जो है वो चिकन को फ्राई करना है। और यहाँ देखिए हमारी चिकन जो है वो अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है। देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है बहुत ही अच्छे तरीके से। अब हम इसमें ग्रीन चिली ऐड करेंगे। हाँ मैं दस ग्रीन चिली ऐड कर रही हूँ, बीच में से कट कर लिया मैंने। और इसको इसमें ऐड करने के बाद अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये देखें इस तरह बहुत ही अच्छी तरीके से भुन लिया। और अब हम इसमें ऐड करेंगे टोमेटो प्यूरी, यानी कि मैंने फाइव टोमेटोज़ का जो है वो पेस्ट बना लिया था। यहाँ देखिए इस तरह ग्राइंडर करके थोड़ा सा पानी ऐड करके ग्राइंडर कर लिया था। और अब हम इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। पाँच से दस मिनट तक हमें इसको जो है वो भून लेना है ताकि टमाटर का कच्चापन दूर हो जाए। यहाँ देखें इस तरह। अब हम इसको ऐसे ही पकने देंगे। दो मिनट तक हम इसको ऐसे ही पकने देंगे। इसके बाद अगेन हम इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें जो है वो इसको भून लेना है ताकि टमाटरों का जो है वो कच्चापन दूर हो जाए अच्छी तरह।
देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये पक रहा है और उसी तरीके से हम इसको पकने देंगे कम से कम पाँच से दस मिनट और थोड़ी थोड़ी देर में चेक करेंगे। और अब हम इसको जो है वो कवर कर लेंगे, कवर करके पकाएंगे तकरीबन जब तक कि हमारी चिकन अच्छी तरीके से टेंडर हो जाए तब तक। और यहाँ देखिए अब हम इसको कवर आउट करेंगे और कवर आउट करके आपको मैं दिखाती हूँ कि हमारी चिकन जो है वो कितनी अच्छी तरीके से कुक हो गई है और ये अच्छी तरीके से पक भी चुका है। और अब हम इसको एक दफ़ा अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये देखें इस तरह। देखिए कितनी ज़बरदस्त तरीके से हमारा तेल भी ऊपर आ चुका है, हमारी चिकन भी टेंडर हो चुकी है। और अब हम इसमें कसूरी मेथी ऐड करेंगे, तकरीबन वन टीस्पून हाथों की मदद से बिल्कुल ही क्रश करके हम इसमें कसूरी मेथी ऐड करेंगे। ये देखें इस तरीके से। और यहाँ हमारी जो है वो PESHAWARI KARAHI कंप्लीट रेडी हो चुकी है। अब हम इसको सर्व करेंगे। देखा कितनी ईजी और कितनी झटपट तरीके से हमारी PESHAWARI KARAHI रेडी हो गई। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को ईद पे या दावत या ईद पार्टी पर। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही झटपट ये रेडी हो जाती है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें, कमेंट करें और ऐसी मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।